हेलो फ्रेंड्स तो देखिए आज हम बनाने वाले हैं गर्मियों के लिए लड्डू। तो ये लड्डू हम गर्मियों के लिए बहुत ज़्यादा हमारे एनर्जी बूस्टर का काम करते हैं। तो यहाँ पे मैंने यहाँ एक कटोरी ली है, उसमें एक ही कटोरी के नाप से मैंने एक कटोरी भुना हुआ चना लिया है, एक कटोरी मैंने मखाना लिया है और आधा कटोरी इस पर हमने गेहूँ का आटा लिया है। तो यहाँ पे जो चने हैं इसको हमको अच्छे से पीस लेना है, मखानों को भी पीस लेना है। चने हमें अच्छे से पीसने हैं, मखाने अगर दरदरे रहते हैं ना तो लड्डुओं का टेस्ट जो है वो बहुत अच्छा आता है। अब यहाँ पे हम एक कढ़ाई ले लेंगे। सबसे पहले हम इसमें आटा भूनेंगे क्योंकि आटे को भुनने में थोड़ा सा टाइम लगता है और आटा हमारा अभी कच्चा है, इसलिए हमको उसको भूनना है। तो यहाँ पे मैंने जिस कटोरी का नाप लिया है ना, उसी कटोरी से मैंने एक कटोरी भर के घी रखा हुआ है। तो अब हम दो दो चम्मच करके घी इसमें डालेंगे। तो अभी आटे में हमने दो चम्मच घी डाल दिया है और अब इसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पे लगातार जो है इसको चलाते हुए इसको अच्छे से हमको इसको भूनना है कि आटे में से भुनने की बहुत अच्छी खुशबू आने लग जाए और आटे का जो कलर है ना वो भी चेंज हो जाए। तो हमें इस तरीके से इसको बहुत अच्छी तरीके से इसकी भुनाई करनी है। तो ये जो लड्डू हम लोग बना रहे हैं ना, इस पे जो हमारा भुना चना है और मखाने जो हैं वो इसके मेन इंग्रेडिएंट हैं। तो इसमें क्या है कि ये दोनों ही हमारी किडनी के लिए और हमारे हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, बहुत फ़ायदेमंद होते हैं और इनमें फास्फोरस की जो मात्रा है वो बहुत ज़्यादा अच्छी पाई जाती है। और चना जो है वो हमारे कॉन्स्टिपेशन के लिए भी बहुत हेल्पफुल है, बहुत अच्छा सोर्स है प्रोटीन का, कैल्शियम का, इसीलिए ये लड्डू जो हैं वो बहुत अच्छे हैं। तो देखिए अभी यहाँ पे आटा जो है वो भुन चुका है, अच्छा सा इसमें खुशबू आने लगा है और इसका कलर भी देखिए ब्राउन हो चुका है। उसके बाद हम इस पे डाल देंगे जो चना हमने पीस के रखा था वो डाल देंगे। तो चना डाल दीजिए और उसके बाद हम फिर से दो चम्मच अब इस पे घी डाल देंगे और घी डाल के हम इसे भून लेंगे। अब जो थोड़ी बहुत कसर रहेगी ना वो आटा अब बाकी चीज़ों के साथ भुनते भुनते जो है वो पूरा भुन जाएगा। तो पहले आटे को बहुत ज़्यादा एकदम डार्क ब्राउन मत करिएगा, बस उसका कलर हल्का ब्राउन हो जाए और उसमें से अच्छी खुशबू आने लग जाए, उसके बाद से ही हम उसमें अपनी आगे की चीज़ें डालते रहेंगे और अपनी जो हमारा जो मिक्सचर तैयार हो रहा है उसको भूनते रहेंगे। तो अब हम चने के साथ भी, चने के आटे के साथ में भी हमको इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको लगातार चलाते हुए भूनना है और कम से कम इसको सात से आठ मिनट के लिए हम इसी तरीके से भूनते रहेंगे जब तक इनका कलर अच्छे से चेंज नहीं हो जाता है। तो ये एक लड्डू खाइए और बिल्कुल हमारी जो एनर्जी है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छी इसमें हो जाएगी। जो भी कुछ थकान हमें गर्मियों में होती है वो दूर हो जाएगी। और लड्डू इतने आसानी तरीके से, आसान तरीके से बन जाते हैं कि फिर आपको भी लगेगा कि मतलब इसको बनाना तो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच घी और डाला था और उसके बाद हम इसको फिर से भून रहे हैं। तो इस laddu में मेन जो चीज़ है वो हमारी जो सारी चीज़ें हैं वो अच्छी से जो है भुन जानी चाहिए। अब यहाँ पे हम जो मखाना रखा था हमने वो डाल देंगे और उसको मिलाएंगे और उसको भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि पहले मखाने को अलग से आप भून लें और उसको पीस लें, और नहीं तो आप ऐसा भी कर सकते हैं कि बिना भूने आप पीस लें और इसके साथ में आप भूनेंगे तो मखाने बहुत अच्छी तरीके से भुन जाते हैं। तो दोनों ही चीज़ आपको जो बेटर लगे आप वो कर सकते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा करके हमारा जो मिक्सचर है वो ज़्यादा हो जाता है। शुरुआत में ऐसा लगता है कि कम है, लेकिन देखिए अभी इसकी जो क्वांटिटी है वो बढ़ गई है। अब हम इस पे डालेंगे एक चम्मच, वन टेबल स्पून खरबूजे के बीज डालेंगे। तो अब इसको डाल के भी हमको इस पर भून लेना है। तो ये जो laddu है ना, बच्चों को खिलाइए, बड़ों को खिलाइए, सबके लिए ही बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। हम इस पे न काजू डाल रहे हैं ना बादाम डाल रहे हैं, क्योंकि हम इसे बना रहे हैं गर्मियों के लिए। और जो बादाम होते हैं, काजू होते हैं, ये गर्म होते हैं, इसलिए हम इसको नहीं डाल रहे हैं। हम इस पे डाल रहे हैं सिर्फ मखाने डाल रहे हैं, हम इसमें खरबूजे के बीज डाल रहे हैं। जो चीज़ें हमारे शरीर के लिए ठंडी करें वो हम डाल रहे हैं। तो देखिए अभी आपको पता चल रहा होगा कि मखाने के साथ में भी जो है ना अभी अच्छे से इनकी भुनाई जो है वो हो चुकी है। अब इनका कलर भी जो है वो अच्छा सा चेंज हो गया है और धीरे-धीरे करके मतलब इनके अच्छे से ब्राउन होते जा रहे हैं। अब इस पे हम डाल रहे हैं आधा कटोरी नारियल का किस, नारियल का बुरादा, तो वो भी डाल दीजिए। अब नारियल का बुरादा डालने के बाद हमको इसको फिर से तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। थोड़ी नारियल भी जो है वो भुन जाए तो अच्छा रहता है। नारियल भुनता है तो उसमें से भी नारियल की एक बहुत अच्छी सी जो फ्रेगरेंस है वो आने लग जाती है, बहुत अच्छी खुशबू आने लग जाती है। तो इस समय जो है ना मेरे किचन में बहुत अच्छी वो जब आटा भुनता है तो और ये जो भी नारियल भुन रहा है इनकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। तो laddu खाने में भी बहुत टेस्टी होते हैं। अब इनको भी हमको लगातार इसी तरीके से जैसे हम शुरुआत से भूनते चले आ रहे हैं उसी तरीके से लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें इसे भूनते रहना है। अब अगर मैं इसको पूरी प्रोसीजर पूरे पूरे देर की भुनने की दिखाऊंगी ना तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं इसको बीच-बीच में कट करती जा रही हूँ। और बस आपको जैसे ही लगे कि ये सब भुन गया है तो बस इसको बंद करके हमको प्लेट में निकाल लेना है और उसे ठंडा कर लेना है। अब यहाँ पे एक कटोरी मैंने मिश्री लिया है, शक्कर नहीं लिया है, मिश्री लिया है जिसे पीस लिया है। तो हम पूरा एक कटोरी नहीं डालेंगे, इतना मैंने बचा दिया है, दो टेबल स्पून करीब बच गया है। और हम इतनी ही शक्कर मतलब मिश्री हम इसको मिलाएंगे यहाँ पे और इसको अच्छे से मिला लीजिए। अगर आप बहुत ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप पूरी मिला सकते हैं, एक कटोरे में मिश्री जो है वो पूरा आप मिला सकते हैं, नहीं तो इतने में ना ये अच्छा इनफ इसका जो मीठापन रहता है वो बहुत हो जाता है। अब अभी तक हमने जितना घी लिया उसमें से इतना बचा है, तो अभी हम फ़िलहाल इसमें दो चम्मच घी और डालेंगे और इनको पूरे अच्छी तरीके से मिलाएँगे। laddu हमारे अगर बनने लग जाएँगे, बंध जाएँगे अच्छे से, तो हम फिर और घी का इस्तेमाल नहीं करेंगे और अगर हमको लगा तो हम बाद में इसमें थोड़ा घी और डाल देंगे। घी भी हमारी सेहत के लिए कुछ ख़राब नहीं होता है। हमारी हड्डियों में जो कटकट की आवाज़ आती है, जो हमारी ग्रीस जो होता है वो ख़त्म हो जाता है, उसके लिए घी बहुत अच्छा होता है। अब इससे ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो एक कटोरी में से जो लगभग है ना दो टेबल स्पून घी बच गया है, बाकी हमने सारा यूज़ कर लिया है। इस समय आप घी ना डाल के इसके में यहाँ पे थोड़ा सा आप दूध डाल के भी इसे बांध सकते हैं, लेकिन फिर क्या होता है laddu बहुत ज़्यादा दिन के लिए आप रख नहीं सकते हो। अभी आप laddu जो है थोड़े दिनों के लिए इसे रख सकते हो। दूध डालने से इनका जो सेल्फ लाइफ रहता है ना वो कम हो जाता है। तो ये देखिए हमारा laddu बहुत अच्छी तरीके से बन के तैयार हो चुका है। तो चलिए एक और बना लेते हैं, इसे प्लेट में रखते हैं और इसी तरीके से हम अपना दूसरा laddu भी बना लेते हैं। तो ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से बंध जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है बांधने में। तो घी हमने डाला है, उससे laddu हमारे बहुत अच्छी तरीके से बन जाते हैं। तो चलिए इसी तरीके से हम अपने सारे laddu जो हैं वो बना के रेडी कर लेते हैं और प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, laddu हमारे बन के पूरी अच्छे तरीके से तैयार हो चुके हैं। तो भाई इस laddu के क्या-क्या गुण हैं ये पूरे वीडियो में मैंने आपको बता दिया कि ये हमारे हार्ट के लिए, किडनी के लिए, हमारी एनर्जी के लिए, सब चीज़ों के लिए ये laddu जो है गर्मियों के लिए बहुत ज़्यादा जो है फ़ायदेमंद है और बनाना भी कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान विधि से ये बन जाता है। तो इसे बना के ज़रूर देखिए और अगर आपको अच्छी लग रही है रेसिपी तो उसे प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि रेसिपी कैसी लगी है। और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसी तरीके की रेसिपीज़ आपको इस चैनल पे मिलती रहेंगी। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।